Good morning friends, Morningthadka में आपका स्वागत है। मैं Professor Joe और आपके लिए लाए हैं बिजनेस और फाइनेंस का न्यूज़। चलो देखते हैं आज क्या है बिजनेस और फाइनेंस की दुनिया की तड़का वाली खबर। दोस्तों, RIL, Reliance Industries Limited, headed by Mukesh Ambani, वो लोग एक बहुत ही बड़ा बॉन्ड लॉन्च कर रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, तकरीबन तीन से पाँच बिलियन डॉलर का। और ये पैसे से वो लोग करेंगे क्या? तो ये पैसे से वो लोग एग्जिस्टिंग डेट, मतलब अभी जो एग्जिस्टिंग कर्जा है उसको सर्विस करेंगे, और दूसरा जो इंटरेस्ट रेट है उसको भी घटाने की कोशिश करेंगे। तो आरआईएल के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त मूव है और एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये तीन से पाँच बिलियन डॉलर बड़े आसानी से आरआईएल बॉन्ड्स के थ्रू रेस कर पाएंगे। अगला खबर अमेज़ॉन और फ्यूचर ग्रुप को लेके है। दोनों के बीच में डिस्प्यूट काफ़ी टाइम से चल रहा है स्टेक को लेके। इससे पहले हाई कोर्ट में एक डिसीजन आया था जो अमेज़ॉन के फेवर में नहीं था, तो अमेज़ॉन कांटेक्ट किया एसआईएसी को। SIAC Singapore International Arbitration Centre है। ये एक इंटरनेशनल सेंटर है जहाँ पे कोई भी कंपनी जा सकता है जब उसे ऐसा लगता है कि प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिल रहा है वहाँ के गवर्नमेंट से। तो अमेज़ॉन गया था एसआईएसी में, लेकिन फ्यूचर ग्रुप ने हाई कोर्ट में इसके लिए एक स्टे ऑर्डर लेके आया है और हाई कोर्ट ने इसको एग्री भी किया है और कहा है कि सीसीआई जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसके थ्रू इसको सेटल करने की कोशिश करेंगे। At the same time high court का ये डिसीजन से अमेज़ॉन खुश नहीं है, तो अमेज़ॉन शायद सुप्रीम कोर्ट की तरफ भी जाएगा। अगला खबर stock market से। सेंसेक्स फिर से सिक्सटी थाउजेंड मार्क को टच किया है और उसका मेन रीज़न है बैंकिंग सेक्टर। आप देखेंगे banking sector, that is bank Nifty, yesterday two point three percent से ग्रो हुआ, पिछले तीन ट्रेडिंग डेज में सिक्स परसेंट से ग्रो हुआ, पिछले साल उसने टोटल थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट का ग्रोथ किया है। तो सेंसेक्स का ग्रोथ होने का एक मेन रीज़न बैंकिंग सेक्टर भी है। अगला खबर एचडीएफसी बैंक से। एचडीएफसी बैंक ने two thousand one hundred and eighty eight crore का डिस्ट्रेस्ड रिटेल लोन एआरसीज को दिया है। अब ये एआरसीज क्या है? एआरसीज है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज। ये लोग क्या करते हैं बेसिकली, जो एनपीएस होते हैं, मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जो होते हैं, जो लोन को सर्विस नहीं कर पाते जो कंपनीज, उनसे मिलते हैं और उन उनके साथ बैठ के जो लोन है उसको रिकंस्ट्रक्ट करते हैं ताकि उनको ये लोन पे करने को आसानी हो। और ये करने के लिए एआरसीज जो है एक अच्छा खासा कमीशन चार्ज करते हैं।
और बैंक्स जब ए आर सीज को ये एन पी एस देता है तो उन्हें, उनके लिए भी अच्छा होता है क्योंकि बैंक्स फोकस कर सकते हैं अपने बिजनेस पे, ना कि पैसा कलेक्शन करने पे। सो ये एच डी एफ सी की तरफ से बहुत ही अच्छा मूव है, जहाँ पे Phoenix A R C and Edelweiss A R C को उन्होंने ये डिस्ट्रेस्ड लोन जो है अलग-अलग ट्रांचेस में दे दिए हैं। अगला खबर Cryptocurrency की दुनिया से। अगर आप देखेंगे बिटकॉइन पिछले कुछ समय से 33% फॉल हुआ है उसके पीक से। थोड़ा सा जो क्रेज था बिटकॉइन को लेके और Cryptocurrency को लेके वो थोड़ा सा कम हो रहा है। अगला खबर टेक्नोलॉजी के दुनिया से। एयरटेल ने ह्यूजेस के साथ एक जॉइंट वेंचर पे साइन किया है और ये जॉइंट वेंचर है सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विसेज के लिए। Hughes communication India private limited इसमें 67% होल्ड करेंगे एंड भारतीय एयरटेल जो सुनील मित्तल जो इसको लीड करता है वो 33% स्टेक होल्ड करेंगे। ऐसी ही कुछ कंपनीज एलॉन मस्क उन्होंने भी लॉन्च किया है स्टारलिंक के नाम से and Jeff Bezos and Tata इन्होंने भी लॉन्च किया है। ये एप्लीकेशन डीओटी में ऑलरेडी दे चुका है। डीओटी मतलब डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन। और आने वाले वक्त में यही होगा नया तरीका जिससे हमें ब्रॉडबैंड सर्विस कर पाएंगे ये telecom companies. Sensex of Nifty अभी भी पॉजिटिव है। सेंसेक्स 0.61%, निफ्टी 0.67%। यूएसडी आईएनआर, आईएनआर अभी भी थोड़ा सा स्ट्रांग हुआ है 0.3% से और गोल्ड थोड़ा सा स्लिप डाउन हुआ है 0.16% से। अगला खबर Technicalanalysis के साइड से। निफ्टी का चार्ट अगर हम देखेंगे तो जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स हमने डिस्कस किया था पिछले कुछ सेशंस में, उसको अभी भी निफ्टी ने मेंटेन किया है और देखते हैं कि इस सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल को कब तक निफ्टी मेंटेन करता है।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, because you are a winner. अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो please do like, share and subscribe. आपका दिन शुभ रहे। Have a great day my friends. Thank you. नमस्कार।